आज हम आप सबके लिए लेके आए हैं बिल्कुल मार्केट जैसी kaju katli वाली रेसिपी। लेकिन हम इसे काजू से बिल्कुल नहीं बनाने वाले हैं, लेकिन टेस्ट आपको सेम वैसा ही आने वाला है। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे पीनट। इस पीनट की हम कतली बनाने वाले हैं। बिल्कुल आपको kaju katli वाले ही टेस्ट आएंगे। तो इसके लिए आपको इस मूंगफली को पहले अच्छे से भून लेना है, रोस्ट कर लेना है क्रंची वाला, जैसे कि आपको उसमें क्रंची सा टेस्ट आए। तो फिर आप इसको चलाते हुए ही भूनें, बिल्कुल रुके नहीं। अगर आप इसको छोड़ देंगे तो नीचे से वो जलने वाला आ जाएगा, तो जो आप पाउडर बनाएंगे वो उसमें वाइट कलर नहीं आ पाएगा, मिक्सअप कलर हो जाएगा, थोड़ा डार्क हो जाएगा। तो इसलिए आप इसको बिल्कुल चलाते हुए ही रोस्ट करें। रोस्ट करने के बाद आप इसको ठंडा कर लें। आप इसको चाहे तो फ्रीजर में रख दें। उससे क्या होता है ना कि आप पीसने टाइम वो अच्छे से उसमें ऑयल नहीं निकलता और अच्छे से पिस जाता है। तो इस तरह से आप करते हो, आप इसका सारा जो ऊपर का छिलका है उसको निकाल लेना है। तो देखिए मैंने ये सारे छिलके को निकाल लिया है और मैंने इसको रख भी दिया था। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपको ग्राइंड करने में दिक्कत है आप इस सेम मिल्क पाउडर यूज़ करके भी ग्राइंड कर सकते हैं। मैंने इसको ऐसे ही ग्राइंड कर लिया है। फिर आप इसको एक छन्नी लेके छान लेना है, क्योंकि हमें जो इसका पाउडर है वो एकदम बारीक चाहिए, क्योंकि जितना फाइन होगा उतना अच्छा होगा। अगर ये मोटा रह जाएगा तो आपके मुंह के नीचे ही आएगा, फिर आपको बादाम वाला टेस्ट तो ज़रूरी आएगा। तो अब इसको ऐड करना है आपको चार चम्मच के करीब मिल्क पाउडर। मैंने यहाँ पे तीन कप के करीब लिया था बादाम, उसमें मैंने चार से पाँच चम्मच मैंने ऐड किया है मिल्क पाउडर। तीन कप में मैंने पाँच चम्मच मिल्क पाउडर लिया है और मैंने यहाँ पे लिया है डेढ़ कप चीनी। तीन कटोरी पीनट में आपको डेढ़ कप चीनी लेना है और एक कप पानी और आधा से थोड़ा कम और पानी आपको इसमें ले लेना है। इस रेशियो से आप ले लें। तीन कप पीनट लिया है मैंने, पाँच चम्मच लिया है मिल्क पाउडर और डेढ़ कप मैंने लिया है चीनी और लिया है मैंने डेढ़ कप से थोड़ा कम पानी। अब आप इसको अच्छे से चलाते हुए पानी में चीनी को घोल लेना है। देखिए मेरी चीनी जो है वो डिसॉल्व हो गई है पानी में। अब आपको इसको चलाते हुए उबाल लाना है इसमें। इसमें उबाल आ गया। अब आप इसको चलाते हुए चेक कर लें। आपको एक तार वाली चाशनी बनानी है, बिल्कुल ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनानी है, नहीं तो वो जो कतली है वो वो फिर गट्टे की तरह बन जाएगा। तो फिर आपको एक तार वाली ही बनानी है बस। अब आप इसमें अपने जो अपने पाउडर बना के रखा है बादाम का, इसमें ऐड कर दें। और यहाँ पे आपको रुकना नहीं है, बिल्कुल चलाते हुए ही। अगर आप रुकेंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी, लंग्स आ जाएंगे। तो आपको बिल्कुल चलाते हुए तेज हाथों से फिर आपको थोड़ी सी मेहनत यहाँ पे करना है, बिल्कुल चलाते हुए रहना है ताकि इसमें कोई लंग्स ना बने। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है चाशनी में। अब आप इसको चलाते हुए छः से सात मिनट तक आपको इसको पका लेना है। जब आपको लगे कि थोड़ा सा ये हो चुका है, मतलब नीचे थोड़ा चिपक रहा है, तो आप इसमें घी ऐड कर देंगे इस स्टेज पे। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच के करीब घी ऐड किया है। मैंने यहाँ पे दो चम्मच घी ले लिया है। अब इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है। देखिए फिर उसी कंसिस्टेंसी की आगे बिल्कुल चिपक नहीं रहा है, तो आपको इस स्टेज पे घी ऐड कर लेना है। फिर आपको इस तरह से चलाते हुए चेक कर लेना है। अगर ये रिबन की स्ट्रक्चर में बने, जैसे देखिए मैं गिरा रही हूँ तो बिल्कुल टूट नहीं रहा, रिबन की तरह गिरते जा रहा है, गिरते जा रहा है, मतलब कि आप ये पक चुका है। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है एक प्लास्टिक, उसको उस के ऊपर मैंने लगा दिया है घी और बैटर को मैंने दो मिनट ठंडा होने दिया है। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो ही आप ये प्लास्टिक वाला यूज़ करें। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप उस पर ही डाल लें अपने सारे मिक्सचर को। तो इसलिए मैंने यहाँ प्लास्टिक को भी दिखा दिया, आप इस तरह से भी इसको कर सकते हैं। फिर आपको चारों तरफ से इस तरह से लेते हुए इसको नीट कर गूंथ लेना है अच्छे से, इस तरह से दबाते हुए। अब ये आटा के फॉर्म में, जैसे कि हम आटा गूंथते हैं ना, उस तरह से हो जाने वाला है। देखिए इस तरह से हो गया है। अब मैंने इसको घी, अपने हाथों पे घी ज़रूर लगाने, ये थोड़ा सा स्टिकी होता है जब ये गर्म होता है। अब इस तरह से दबाते हुए आपको इसको अच्छे से, जैसे रोटियां बेलते हैं उस तरह से आपको कर लेना है। जितनी मोटी आपको रखना है कतली के साइज़ में, आप उस उतनी पतली इसको कर लें। आप इसको बेलन से भी बेल सकते हैं। इसके ऊपर प्लास्टिक रख के मैंने ये दूसरी प्लास्टिक इसके ऊपर रख दिया है। उसके बाद मैंने इसको इस तरह से हाथों से करते हुए, आप यहाँ पे बेलन का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इसको बेल सकते हैं। फिर आप यहाँ पे मैंने इसको ऊपर ये सिल्वर वाला लगा दिया है। ये मार्केट में ईजिली आपको मिल जाएगा किसी भी जनरल स्टोर पे। अगर आपको मार्केट वाले फॉर्म में दिखाना है तो आप इसका यूज़ करें, नहीं तो आप इसके बिना भी इसको काट सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे स्किल से अच्छे से एक साइज़ में कट कर लिया है। अब इसको आप कतली के साइज़ में कट कर लें। देखिए कितना टेस्टी peanut katli बन के तैयार हुआ है। बिल्कुल kaju katli वाले टेस्ट में बनने वाला है। कोई कह ही नहीं सकता कि आपने इसको मूंगफली से बनाया है, बट ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप भी इसे घर पे बनाइए और फिर इस Diwali आप भी मेहमानों को शौक कर दीजिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.